क्या आपको पता है IPS officer को training के वक्त कितनी salary मिलती है? Training खत्म होने के बाद IPS officer को पहली post कौन सी मिलती है? और इस post पर उन्हें कितनी salary मिलती है? इसके अलावा IPS officer को SP या DCP बनने में कितने साल का समय लगता है? और इस post पर उन्हें कितनी दनख्वा मिलती है? इसके साथ ही commissioner किस rank के IPS officer को बनाया जाता है और इस पद तक पहुँचने में कितने साल का समय लगता है IPS officer को 1 star, 2 star, 3 star और 4 star vehicles भी मिलते हैं लेकिन ये किस ranks के IPS officers को मिलते हैं तो दोस्तों अगर आपको इन सभी परस्नों के उतर चाहिए तो इस पूरे वडियो में आपको इन सभी परस्नों के उतर बारी-बारी से मिल जाएंगे इसके साथ ही IPS officer को कितने सालों पर किन-किन अलग ranks में promotion मिलता है और उस तोरान उनकी salary कितनी होती है इसकी भी जानकारी मिलेगी तो दोस्तों इस वडियो के साथ अंतक बने रहे है चलिए दोस्तों वडियो सुरू करते है IPS officer की training सबसे पहले लबास्तना मस्तूरी में होती है यहाँ IPS officer को IS, IFS और IRS सभी civil services के officers के साथ 3 महिने 15 दिन का foundation course करना होता है foundation course खत्म होने के बाद सभी services के officers अपनी अपनी academy चले जाते है वहीं IPS officer की आगे की पूरी training SVP NPA हैदराबाद में होती है यहाँ पहले दिन से ही IPS officer को police uniform में training करनी होती है इस uniform के batch में one star लगे हुए होते हैं और नीचे IPS लिखा होता है training के दोरा में IPS officer को 56,100 रूपीज का basic pay और 21,320 रूपीज का dearness अलावेस मिलता है तो इस तरह से total salary होती है 77,420 रूपीज हाला कि इसी salary में से 10,000 रूपए मेस और hostel charges के रूप में काटे जाते हैं इसके अलावा salary में से 10% NPS deduction होता है तो इस तरह से IPS officer को training के वक्त जो salary मिलती है वह 59,678 रूपीज होती है SVP NPA में 11 महिने की training पूरी करने के बाद IPS officer की district training शुरू होती है इसमें IPS officer को जो state cadre allot होता है उसी state के किसी भी district में उन्हें assistant superintendent of police के रूप में posting मिलती है इस दोरान उनके uniform के batch में 2 stars लगे होते हैं और नीचे IPS लिखा होता है district training के वक्त IPS officer को total 77,420 रूपीज की salary मिलती है अलावकि इस salary में से 10% NPS deduction होता है तो इस तरह से IPS officer को district training के वक्त 69,678 रूपीज district training 6 महिने की होती है district training खत्म होने के बाद IPS officer को वापस SVP NPA हैदराबाद जाना होता है यहाँ IPS officer की phase 2 की training शुरू होती है जो 3,5 महिने तक चलती है phase 2 की training खत्म होने के साथ ही IPS officer की आधिकारी तोर पर पूरी training भी खत्म हो जाती है IPS officer को वापस उनके state cadre में भेजा जाता है training खत्म होने के बाद IPS officer को जो पहली post मिलती है वा assistant superintendent और police की मिलती है बस यहाँ अंतर यह होता है कि इनके uniform के batch में 3 stars लगे होते हैं और नीचे IPS लिखा होता है इस post पर भी IPS officer को same salary ही मिलती है जो district training के वक्त मिलती थी और वा salary 69,678 रुप इसके अलावा IPS officer की salary में हर साल 3% का increment बढ़ता है जिस वज़े से basic pay increase होता है और साल में दो बार DA भी increase होता है जो की CPI data के अनुसार बढ़ता है पहले dearness allowance 34% था और अभी इसे बढ़ा करके 38% कर दिया गया है assistant superintendent of police के रूप में एक साल तक काम करने के बाद IPS officer का promotion additional SP के पदपर हो जाता है इसके लावा commission rate system में इस post के बराबर IPS officer को ADCP बनाया जा सकता है इसके साथ ही IPS officer को city SP, rural SP या traffic SP की post भी दी जा सकती है यह सभी post level 11K होते हैं इनके uniform के batch में सिर्फ असोक emblem लगे होते हैं और नीचे IPS लिखा होता है इस post पर IPS officer को पूरी deductions के बाद जो मंतली salary मिलती है वह 84,000 रोपीस होती है additional SP के रूप में 2 साल तक काम करने के बाद IPS officer का promotion superintendent of police के post पर हो जाता है इस post तक पहुँचने में IPS officer को total 5 साल का समय लग जाता है commissionerate system में IPS officer को इस rank के बराबा DCP के रूप में IPS officer को district के SP के अलावा state police की अलग-अलग units का SP भी बनाया जा सकता है जिसमें ये सभी post होते हैं SP के uniform के batch में एक स्टार और असोक emblem लगे होते हैं और नीचे IPS लिखा होता है इस post पर IPS officer को पूरी deductions के बाद हर महिने 97,870 रुपीज की salary प्राप्त होती है दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले नीचे आप comment box में ये comment करके बताओ अगर आप UPSC civil service exam की तयारी करोगे तो optional paper के रूप में इनमें से एक कौन सा subject select करोगे नीचे comment में बताएं SP के रूप में 5 साल तक काम करने के बाद IPS officer का promotion SSP यानी senior superintendent of police के पदपर हो जाता है जिस districts की आबादी जादा होती है उसी जिले में SSP की post होती है SSP के uniform के batch में अस्तों के emblem के साथ 2 stars लगे होते हैं और नीचे IPS लिखा होता है SSP के रूप में IPS officer को 1,18,500 रूपीज का और 45,000 रूपीज का dearness allowance मिलता है तो इस तरह से पूरी deductions के बाद SSP को हर महिने 1,47,200 रूपीज की salary मिलती है और दोस्तों अगर आप UPSC civil service exam या state PSC की तयारी कर रहे हैं तो आप exam quest के free GS marathon classes join कर सकते हैं इन classes से कई aspirants ने state PSC और UPSC prelims जैसे exams को clear किया है exam quest के paid courses भी बहुत comprehensive है जिसमें syllabus को exam से पहले कम से कम तीन वार class में revise कराया जाता है जहां hand written notes provide किये जाते हैं जो की standard reference books से ही बने होते हैं ताकि aspirants को अलग-अलग sources को refer ना करना पड़े current affairs को भी subject wise तरीके से cover किया जाता है जिसे चीजों को रटने की जरूरत नहीं रहती exam quest के courses में enroll कराने के बाद आपको कोई और test series, current affairs magazine या source ever नहीं करना पड़ेगा college students और working professionals भी अपने syllabus को कम से कम समय में पूरा कर पाएंगे exam quest के live courses 21st December से start course का schedule और sample notes आप exam quest की app या telegram channel से download कर सकते हैं जिन का link नीचे description और print comment में दिया गया इसके अलावा free marathon video playlist भी comment में print की गई है इसे जरूर चेक आउट करें SSP के रूप में चार साल तक काम करने के बाद IPS officer का promotion range के DIG के रूप में हो जाता है इस post तक पहुँचने में IPS officer को total 14 years का समय लग जाता है DIG के वहिकल में blue name plate के साथ one star लगा होता है और flag triangle sip में होता है commissionerate system में IPS officer को इस rank के equal additional commissioner of police के रूप में posting मिल दिया DIG के uniform के batch में asok emblem के साथ three stars लगे होते हैं IPS officer को range के DIG के अलावा state police के अलग-अलग branch का DIG भी बनाया जा सकता है जिसमें ये सभी post होते हैं इस post पर IPS officer को पूरे deductions के बाद हर महीने 1,62,830 रुपीज की salary मिल एक बात और दोस्तों अगर आप इस channel पर नए हैं तो channel को subscribe करके bell icon को press कर ले ऐसी knowledgeable video सबसे पहले देखने के लिए DIG के रुप में चार साल की service पूरी करने के बाद IPS officer का promotion range के IG यानि Inspector General of Police के post पर हो जाता है IG के वहिकल में blue name plate के साथ two stars लगे होता है और flag कुछ इस से पका होता है Commissionerate system में IG rank के officers को Joint Commissioner of Police की post मिलती है IG के uniform के batch में cross, baton and sword के साथ एक star लगे होते हैं IPS officer को range के IG के लावा state police के अलग लग branch का IG भी बनाया जा सकता है जिसमें की IG operation, IG intelligence, IG CID और IG headquarter समेत और भी कई सारे post होते हैं IG के रूप में IPS officer को total deductions के बाद हर महीने 1,79,000 रुपीज की salary मिलती है IG के तोर पर 6 साल तक काम करने के बाद IPS officer का promotion जोन के ADG यानि additional director general of police के post पर हो जाता है इस post तक पहुँचने में IP joining से लेकर 24 साल का लंबा समय लग जाता है ADG के uniform के badge में cross button and sword के साथ असो के emblem लगे हुए होते हैं ADG को जो vehicle मिलती है उसके blue name plate में 3 stars लगे होते हैं और flag rectangle ship में होता है आम तोर पर ADG rank के police officers को ही commissionerate system में commissioner of police की post मिलती है लेकिन कई बार DGP rank के officers और IG rank के officers को भी commissioner of police की post मिल चुकी है तो ये पूरी तरह से state government के उपर निर्भर करता है कि वह इनमें से किस rank के police officer को commissioner of police की post पर तैनात करें IPS officer को जोन के ADG के अलावा अलग पुलिस departments का ADG भी बनाया जा सकता है जिसमें ये सभी post होते हैं ADG के रूप में IPS officer को पूरी deductions के बाद 2,26,300 रुपे हर महिने salary के रूप में प्राप्त होते हैं ADG के रूप में 6 साल सक काम करने के बाद IPS officer का promotion DG rank में हो जाता है DG rank में कई सारे post होते हैं जिसमें की DGP home guard, DGP ACB, DGP training, DGP prisons, DGP NCB, DGP vigilance, DGP operation और DGP CID जैसे post होते हैं इसके अलावा इनके वहिकल में भी blue name plate के साथ 3 stars लगे हुए होते हैं इस post पर IPS officer 2,55,100 रुपीस की salary मिलती है DG rank में 3 साल सक काम करने के बाद IPS officer का promotion एस्टेट के DGP यानि director general और पुलिस के post पर हो जाता है यह पूरे स्टेट में police officer के रूप में सबसे बड़ा powerful post होता है इसके अलावा IPS officer को central deputation पर भी भेचा जाता है यहां कई सारे post होते हैं जिसमें की DGP CRPF, DGP BSF, DGP CISF, DGP SPG, DGP NSG, DGP ITBP और DGP SSB जैसे post होते हैं यह सभी level 17 के post होते हैं DGP के uniform के batch में cross button and sword के साथ असोक emblem लगे होते हैं वहीं DGP के vehicle में blue name plate पर three stars लगे होते हैं और flag rectangle shape में ही होता है estate का DGP बनने में IPS officer को total 33 years का काफी लंबा समय लग जाता है DGP के रूप में IPS officer को 2,25,000 रुपीज का basic पे और 85,500 रुपीज का dearness allowance मिलता है तो इस तरह से total deductions के बाद IPS officer 2,79,450 रुपीज की salary मिलती है DGP के रूप में एक साल तक काम करने के बाद IPS officer का promotion डिरेक्टर ओफ intelligence bureau के post पर हो जाता है IPS में इससे बड़ा और कोई post नहीं होता है ये IPS में top level का post होता है डिरेक्टर ओफ intelligence bureau के uniform के batch में cross button and sword के साथ असोग emblem और one star लगे होता है IPS officer के रुप में डिरेक्टर ओफ intelligence bureau एक मातर ऐसी post होती है जिसके वहिकल में blue name plate पर four stars लगे होते है ये post भी level 17 के अंतरगत आता है तो इस वज़ा से इने state के DGP और CAPF के DGP के बराबर ही salary मिलती है हाला की डिरेक्टर ओफ intelligence bureau की post रैंक में बड़ी होती है तो दोस्तों आज का हमारा वीडियो यहीं पर समाप्त होता है अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें चलिए रोज तो मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक ले जय हिंद वंदे मातरम